How Mandela changed South Africa. Welcome to Study IQ. मेरा नाम है आदेश सिंह। दोस्तों, Nelson Mandela ट्वेंटियथ सेंचुरी के सबसे इंपॉर्टेंट पॉलिटिकल पर्सनालिटीज में से एक हैं। उन्होंने साउथ अफ्रीका में Apartheid या रंगभेद के खिलाफ एक लंबी लड़ाई लड़ी। मंडेला का संघर्ष अभूतपूर्व था, जिसके कारण उन्हें 26 साल जेल में बिताना पड़ा। लेकिन आखिर में उनकी जीत हुई और 1994 में वो साउथ अफ्रीका के पहले ब्लैक राष्ट्रपति बने। राष्ट्रपति बनने के बाद मंडेला के पास दो रास्ते थे। या तो वो साउथ अफ्रीका में Apartheid के दौरान ब्लैक्स के साथ हुए अन्याय का रिवेंज ले सकते थे, या तो वो पुरानी बातों को भुलाकर साउथ अफ्रीका ही नहीं बल्कि पूरे विश्व के इतिहास में एक नया पन्ना जोड़ सकते थे। उन्होंने दूसरा रास्ता अपनाया और साउथ अफ्रीका में रहने वाले सभी रेसेस के बीच पीस और हार्मनी बनी रहे, इसके लिए उन्होंने एक पीस और रिकंसिलिएशन कमीशन की स्थापना की। इस कमीशन का मेन ऑब्जेक्टिव यह था कि Apartheid के दौरान हुए जुल्मों का वॉलंटरी कन्फेशंस कराया जाए और लोगों को फॉरगिवनेस के रास्ते पर आगे बढ़ाया जाए। आज साउथ अफ्रीका एक वाइब्रेंट डेमोक्रेसी होने के साथ साथ one of the fastest developing economy है। साउथ अफ्रीका को उसके टर्बुलेंट पास्ट से नए रास्ते पर ले जाने में मंडेला का अहम रोल रहा है। आइए इस वीडियो में जानते हैं कि Apartheid सिस्टम क्या था और कैसे मंडेला ने इसके खिलाफ लड़ाई लड़ी और साउथ अफ्रीका की पॉलिटिक्स को हमेशा के लिए बदल दिया। सबसे पहले आइए साउथ अफ्रीका की पॉलिटिकल हिस्ट्री को समझें। Political history of South Africa. दोस्तों, साउथ अफ्रीका अफ्रीकन कॉन्टिनेंट के सदर्न टिप पर एक कंट्री है। सेवनटीन्थ एटीन्थ सेंचुरी में यहां कई डच और ब्रिटिशर्स ट्रेड के लिए आए थे, जो धीरे धीरे यहीं सेटल हो गए और कॉलोनीज स्थापित की। 1899 से 1902 के बीच डच और ब्रिटिश कॉलोनीज के बीच साउथ अफ्रीका को कंट्रोल करने के लिए वॉर्स हुए, जिन्हें बोर वॉर्स का नाम दिया गया। इन वॉर्स में ब्रिटेन की जीत हुई। मई 1910 में चार separate British colonies, Cape Colony, Colony of Natal, Transvaal Colony और ऑरेंज रिवर कॉलोनी को मिलाकर एक सेल्फ गवर्निंग डोमिनियन बनाया गया। 1934 में Status of Union Act pass होने के साथ साउथ अफ्रीका ब्रिटिश एम्पायर के अंदर एक सॉवरेन कॉलोनी बन गया। शुरू से ही साउथ अफ्रीका रेशियल टेंशन्स के लिए जाना जाता था। 1911 में अगर साउथ अफ्रीका के रेशियल प्रोफाइल की बात करें तो यहां 67% ब्लैक अफ्रीकन्स, 21% व्हाइट यूरोपियंस, 9% कलर्ड और 3% एशियंस थे। यूरोप से आए व्हाइट माइनॉरिटी ने पॉलिटिक्स और इकोनॉमी पर अपना कब्जा कर लिया था और अपना दबदबा कायम रखने के लिए उन्होंने Apartheid नाम की पॉलिसी लागू की थी। आइए अब Apartheid सिस्टम को समझ लेते हैं। Apartheid system of South Africa.
Apartheid अफ्रीकान्स लैंग्वेज का एक शब्द है जिसका लिटरल मीनिंग होता है सेपरेटनेस या अलग थलग करना। अफ्रीकान्स लैंग्वेज साउथ अफ्रीका में सेटल हुए यूरोपियंस द्वारा बोली जाती थी। ये इंग्लिश और डच का मिश्रण थी। 1948 से 1994 के बीच South African politics apartheid dominated रही। ये एक ऐसा सिस्टम था जिसकी मदद से व्हाइट माइनॉरिटी न्यूमेरिकली कमजोर होते हुए भी साउथ अफ्रीकन सोसाइटी पर अपना डोमिनेंस बनाने में सफल हुई। Apartheid के अंदर कई लेजिस्लेशंस पास हुए जिनके तहत साउथ अफ्रीका की व्हाइट माइनॉरिटी को स्पेशल प्रेफरेंशियल ट्रीटमेंट दिया जाता था और उन्हें कंट्रीज के मेजॉरिटी पॉपुलेशन से अलग रखा जाता था। इसकी शुरुआत वैसे तो 1948 से मानी जाती है, जब अफ्रीकान्स नेशनल पार्टी चुनकर सत्ता में आई थी, लेकिन साउथ अफ्रीका में रेसिज्म काफी पुराना था। ब्रिटेन से इंडिपेंडेंस मिलने के तीन साल बाद ही 1913 लैंड एक्ट पास किया गया था। इस एक्ट ने टेरिटोरियल सेग्रीगेशन की शुरुआत की, जिसके तहत ब्लैक अफ्रीकन्स कंट्री के कुछ फिक्स्ड एरियाज में ही रह सकते थे, जिन्हें ब्लैक रिजर्व्स या एनक्लेव्स कहा जाता था। 1913 के लैंड एक्ट के विरोध में ही South African National Native Congress का जन्म हुआ, जो आगे चलकर African National Congress बनी। African National Congress या एएनसी ने nelson mandela के अंडर Apartheid सिस्टम से लड़ाई लड़ी। इसके अलावा 1950 तक व्हाइट माइनॉरिटी गवर्नमेंट ने व्हाइट्स और दूसरी रेसेस के बीच मैरिज और सेक्सुअल रिलेशंस को भी प्रोहिबिट कर दिया था। 1950 के पॉपुलेशन रजिस्ट्रेशन एक्ट ने साउथ अफ्रीकन्स को चार डिस्टिंक्ट रेशियल ग्रुप्स में डिवाइड किया। ये चार ग्रुप्स थे ब्लैक अफ्रीकन्स, जिन्हें बंटूस कहा जाता था, कलर्ड या मिक्स्ड रेस, व्हाइट एशियंस और एशियंस। पॉपुलेशन रजिस्ट्रेशन एक्ट के कारण कई बार फैमिलीज भी स्प्लिट हो जाती थी। कई बार तो ऐसा होता था कि पेरेंट्स को व्हाइट्स की कैटेगरी में रखा जाता और बच्चे कलर्ड या मिक्स्ड कैटेगरी में होते। लोगों की इकोनॉमिक और सोशल लाइफ उनकी कैटेगरीज के ऊपर डिपेंड करती थी। सुपरमार्केट से लेकर पार्क्स, पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन सब रेशियली डिवाइडेड था। सबसे अच्छी फैसिलिटीज व्हाइट्स के लिए रिजर्व थी। कोई और रेस का इंसान अगर व्हाइट्स के लिए रिजर्व्ड फैसिलिटी यूज करता तो उसे पनिशमेंट दिया जा सकता था। और तो और Apartheid के अंदर साउथ अफ्रीका की 80% से ज्यादा जमीन 20% व्हाइट यूरोपियंस के लिए रिजर्व थी। कई रिस्ट्रिक्टेड एरियाज बनाए गए जिनको एक्सेस करने के लिए नॉन व्हाइट्स को पासेस इशू किए जाते थे। बिना पासेस या एक्सेस परमिट डॉक्यूमेंट्स के नॉन व्हाइट्स इन एरियाज को विजिट नहीं कर सकते थे। 1958 में जब हेनरिक वर्वोर्ड साउथ अफ्रीका के प्राइम मिनिस्टर बने तो उन्होंने पॉलिसी ऑफ सेपरेट डेवलपमेंट शुरू किया। इस पॉलिसी के अंदर Bantu self government act of 1959 pass किया गया, जिसके तहत 10 बंटू होमलैंड्स बनाए गए जिन्हें बंतुस्तान कहा गया।
हर ब्लैक साउथ अफ्रीकन को एक बंतुस्तान का सिटीजन बना दिया गया। व्हाइट माइनॉरिटीज का मानना था कि इससे ब्लैक्स अपने बंटुस्तान होमलैंड में फुल राइट्स एंजॉय कर सकते थे। लेकिन असल में यह क्लेवर पॉलिसी थी, जिसके तहत ब्लैक अफ्रीकन्स को साउथ अफ्रीका की सेंट्रल पॉलिटिक्स से बाहर करने की साजिश हुई। 1981 से 1994 के बीच 35 लाख ब्लैक अफ्रीकन्स को अपने घरों और जमीन से बेदखल करके बंतुस्तान में रहने भेज दिया गया। इसके कारण ब्लैक अफ्रीकन्स में गरीबी और होमलेसनेस तेजी से बढ़ी। आइए अब देखते हैं कि कैसे South Africans, specially non whites ने Apartheid के खिलाफ संघर्ष किया। Opposition to apartheid and role of Mandela. South Africa में Apartheid के खिलाफ कई आवाजें उठी। इनमें nelson mandela का नाम सबसे महत्वपूर्ण है। मंडेला का जन्म 1918 में मुएजो विलेज के मडीबा क्लैन में रोलिहलाला मंडेला नाम से हुआ था। मंडेला जब 12 साल के थे तभी उनके पिता की मृत्यु हो गई थी। उनकी टीचर मिस मिडिगामे ने उन्हें नेल्सन नाम दिया। उस समय साउथ अफ्रीका में बच्चों को क्रिश्चियन नाम देने का ट्रेडिशन था। मंडेला अपने यूथ से ही पॉलिटिक्स में एक्टिव रहे। उन्होंने African National Congress ज्वाइन की और 1944 में उन्होंने African National Congress youth league बनाने में अहम भूमिका निभाई। जिस तरह इंडिया में इंडियन नेशनल कांग्रेस ने इंडिपेंडेंस मूवमेंट लीड किया, उसी तरह अफ्रीका में African National Congress Apartheid के खिलाफ आवाज उठाने वाली सबसे इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन थी। मंडेला की लीडरशिप में African National Congress ने 1945 में पहली बार mass based programme of action launch किया। 1952 आते आते मंडेला की एक्टिविटी से परेशान होकर साउथ अफ्रीकन गवर्नमेंट ने उनको बैन कर दिया। 1952 में मंडेला को African National Congress का नेशनल वॉलंटियर इन चीफ चुना गया। उन्होंने पार्लियामेंट द्वारा पास्ड सिक्स अनजस्ट लॉज के खिलाफ पहली बार सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट स्टार्ट किया। इसके कारण मंडेला और उनके 19 साथियों को 9 महीने की सजा हुई। इसके बाद 1956 में मंडेला और उनके साथियों को ट्रीजन या देश से गद्दारी के जुर्म में गिरफ्तार कर लिया गया। ये ट्रायल 1962 तक चला, जिसमें सारे 60 डिफेंडेंट्स गिल्टी नहीं पाए गए। मार्च 1960 में पुलिस ने शार्पविल में पास लॉज के खिलाफ प्रोटेस्ट कर रहे अनआर्म्ड प्रोटेस्टर्स पर गोलियां चला दी। इसमें 69 लोग मारे गए और इस घटना के खिलाफ लोगों में काफी गुस्सा भड़का। शार्पविल इंसिडेंट्स के खिलाफ African National Congress ने नेशनल स्ट्राइक की घोषणा की।
लेकिन गवर्नमेंट ने सिक्योरिटी फोर्सेस का मैसिव मोबिलाइजेशन कर रेजिस्टेंस लीडर्स को जेल में डाल दिया। शार्पविल इंसिडेंट और गवर्नमेंट एक्शन से अफ्रीकन कांग्रेस के लीडर्स को लगने लगा कि उन्हें गवर्नमेंट के खिलाफ पीसफुल मींस के बजाय वायलेंस का सहारा लेना पड़ेगा। इसलिए जून 1961 में मंडेला को अफ्रीकन कांग्रेस के मिलिट्री विंग का लीडर बनाया गया। उन्होंने अफ्रीकन कांग्रेस के अंदर उमखोंतो वे सुजवे या स्पीयर ऑफ द नेशन नाम का ऑर्गेनाइजेशन शुरू किया, जिसका ऑब्जेक्टिव था वायलेंस से गवर्नमेंट को कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स के लिए बाध्य करना। जनवरी 1962 में मंडेला मिलिट्री ट्रेनिंग लेने मोरक्को और इथियोपिया गए और जुलाई 1962 में वो वापस साउथ अफ्रीका आए। लेकिन जैसे ही वो वापस आए, गवर्नमेंट ने उन्हें अरेस्ट कर कंट्री के खिलाफ कंस्पायर करने के चार्जेस में जेल में डाल दिया। 1963 में मंडेला और उनके फेलो कांग्रेसमैन को ट्रीजन के लिए ट्राई किया गया। इस ट्रायल को फेमस रिवोनिया ट्रायल कहते हैं। ट्रायल के दौरान ही मंडेला ने 20 अप्रैल 1964 को एक भाषण दिया, जिसे स्पीच फ्रॉम द डॉक्स कहते हैं। इस स्पीच में मंडेला कहते हैं कि मैंने व्हाइट डोमिनेशन के खिलाफ लड़ा है और मैंने ब्लैक डोमिनेशन के खिलाफ लड़ा है। मैंने हमेशा एक डेमोक्रेटिक और फ्री सोसाइटी को चेरिश किया है, जिसमें सभी लोग हार्मनी और इक्वल अपॉर्चुनिटीज के साथ रह रहे हों। इस आइडियल के लिए मैं अपनी जिंदगी देने के लिए भी तैयार हूं। 11 जून 1964 को मंडेला और उनके साथ साथियों को लाइफ इंप्रिजनमेंट की सजा सुनाई गई और सजा काटने के लिए उन्हें रॉबिन आइलैंड भेज दिया गया, जहां से वो 1990 में ही बाहर आ सके। इस समय तक South Africa government domestic resistance के साथ साथ इंटरनेशनल प्रेशर में भी आ गई थी। 1976 में हजारों ब्लैक चिल्ड्रन ने सोवेटो टाउनशिप में मैंडेटरी अफ्रीकान्स लैंग्वेज के खिलाफ प्रोटेस्ट किया। इस प्रोटेस्ट पर पुलिस ने टीयर गैस शेल्स और बुलेट्स इस्तेमाल कर दी, जिसके कारण उनकी इंटरनेशनली काफी आलोचना हुई। 1973 में यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली ने साउथ अफ्रीका के Apartheid सिस्टम को कंडेम किया और यूनाइटेड नेशंस सिक्योरिटी काउंसिल ने साउथ अफ्रीकन गवर्नमेंट को किसी भी प्रकार के आर्म्स सप्लाई पर प्रतिबंध लगा दिया। 1985 में यूएस और यूके ने भी साउथ अफ्रीका पर इकोनॉमिक सैंक्शंस लगाए। फाइनली डोमेस्टिकली और इंटरनेशनली प्रेशर झेल रहे साउथ अफ्रीका के Apartheid गवर्नमेंट को रिफॉर्म्स इंट्रोड्यूस करने पड़े। 1990 में F W de Klerk South Africa के नए प्रेसिडेंट बने और उन्होंने मंडेला को जेल से बिना किसी शर्त के रिहा किया। रिहा होने तक मंडेला जेल में 26 साल बिता चुके थे।
Mandela becomes president. Mandela के छूटने के बाद साउथ अफ्रीकन गवर्नमेंट ने कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स इनिशिएट की। 1994 में न्यू कॉन्स्टिट्यूशन अडॉप्ट किया गया, जिसमें सभी सिटीजन्स को बिना किसी रेशियल डिफरेंसेस के वोटिंग का अधिकार दिया गया। 1994 में नए कॉन्स्टिट्यूशन के अडॉप्शन के बाद जब पहली बार चुनाव हुए तो मंडेला की African National Congress पार्टी को मेजॉरिटी मिली। टेंथ मई 1994 को मंडेला ने पहले डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड प्रेसिडेंट के फॉर्म में शपथ ली। मंडेला और क्लार्क को साउथ अफ्रीका से Apartheid खत्म करने के लिए 1994 में नोबेल पीस प्राइज से सम्मानित किया गया। 1994 में जब मंडेला प्रेसिडेंट के रूप में चुने गए तो साउथ अफ्रीका के व्हाइट माइनॉरिटीज के दिल में शक था कि क्या मंडेला उनके फादर्स और फोरफादर्स के द्वारा किए गए अत्याचारों का बदला लेंगे। क्या मंडेला व्हाइट्स को वैसे ही ट्रीट करेंगे जैसे Apartheid के अंदर ब्लैक्स को किया गया था? लेकिन मंडेला हेट्रेड में विश्वास नहीं रखते थे। वो पुरानी बातों को भूलकर एक नई शुरुआत करना चाहते थे। उन्होंने कंट्री के वुंड्स को हील करने के लिए policy of peace and reconciliation अपनाई। आइए देखते हैं इस पॉलिसी को। Policy of peace and reconciliation. Policy of peace and reconciliation के तहत मंडेला ने Apartheid के वुंड्स को हील करने के लिए कई कदम उठाए। पहला तो उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन के थ्रू रूल ऑफ लॉ और डेमोक्रेसी को स्ट्रेंथन किया। साउथ अफ्रीका का नया कॉन्स्टिट्यूशन Apartheid कॉन्स्टिट्यूशन से अलग माइनॉरिटी राइट्स को गारंटी करता है। इसके अलावा मंडेला सिंबलिज्म का भी सहारा लेते हैं। कहते हैं कि लीडर्स को सिटीजन्स के लिए एग्जाम्पल सेट करना चाहिए। 26 साल जेल में बिताने के बाद भी मंडेला ने कभी भी व्हाइट्स के खिलाफ कोई हेट्रेड नहीं रखी। वो publicly all white national rugby team को सपोर्ट करते थे। हेनरिक वर्वोर्ड, जो कि Apartheid के चीफ आर्किटेक्ट थे, उनकी विडो बेस्टी वर्वोर्ड के साथ मंडेला को चाय पीते देखा गया था। मंडेला जितना Apartheid के अगेंस्ट थे, उतने ही ब्लैक ट्रायम्फलिज्म के भी। Apartheid के वुंड्स को हील करने के लिए उठाए गए कदमों में आर्च बिशप डेस्मंड टूटू के अंदर बनाए गए ट्रूथ एंड रिकंसिलिएशन कमीशन का इंपॉर्टेंट रोल था। यह कमीशन Apartheid के दौरान किए गए वायलेंस में शामिल परपिट्रेटर्स और विक्टिम्स के बीच के हेट्रेड को खत्म करने के लिए इंपॉर्टेंट था। कमीशन परपिट्रेटर्स को कन्फेस करने का मौका देता था और वो सिविल और क्रिमिनल प्रोसिक्यूशन से बचने के लिए विक्टिम से क्षमा मांग सकते थे। माना जाता है कि पोस्ट Apartheid अफ्रीका में ब्लैक्स और व्हाइट्स के बीच की खाई भरने में ट्रूथ एंड रिकंसिलिएशन कमीशन का इंपॉर्टेंट रोल रहा।
कमीशन का ये अप्रोच सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद नाजियों के ट्रायल से बिल्कुल अलग था और उसे दुनिया भर में अप्रिशिएट किया गया। नाजी ट्रायल्स जहां प्रतिशोधात्मक न्याय या रेट्रीब्यूटिव जस्टिस पर बेस्ड था, ट्रूथ एंड रिकंसिलिएशन कमीशन दृढ़ न्याय या रेस्टोरेटिव जस्टिस पर बेस्ड था। खैर, मंडेला केवल एक टर्म के लिए साउथ अफ्रीका के प्रेसिडेंट रहे। 1999 में प्रेसिडेंट की पोस्ट से रिटायर होने के बाद वो Nelson Mandela Foundation के तहत सोशल वर्क में लग गए। फिफ्थ दिसंबर 2013 को उनका देहांत हो गया। तो आखिर मंडेला के बाद साउथ अफ्रीका कितना बदला, चलिए देखते हैं। South Africa after Nelson Mandela. दोस्तों, आज भी साउथ अफ्रीका में रेशियल डिवीजन है। हालांकि ये Apartheid के जैसा सेग्रीगेशन तो नहीं है, पर कई जगह पर रेशियल डिवीजन अभी भी देखने को मिलते हैं। जैसे कि वोटिंग पैटर्न की बात करें तो ब्लैक्स African National Congress को सपोर्ट करते हैं, व्हाइट्स और coloured people mostly Democratic Alliance को सपोर्ट करते हैं। ब्लैक्स और व्हाइट्स के बीच स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग में भी काफी गैप है। एक ब्लैक हाउसहोल्ड का annual earning white household के कंपैरिजन में अभी भी वन सिक्स्थ ही है। गवर्नेंस की बात करें तो जेकब जूमा और रामाफोसा के गवर्नेंस में ब्लैक ट्रायम्फलिज्म दिखता है। जूलियस मलेना, जो कि मंडेला के साथ African National Congress Youth League के लीडर थे, उन्होंने तो एक बार कह दिया था कि सभी व्हाइट्स की प्रॉपर्टी जब्त कर ब्लैक्स को दे देनी चाहिए। ऐसे में मंडेला का क्या अचीवमेंट रहा? ध्यान से देखने पर समझ आता है कि इन परेशानियों के बाद भी मंडेला के द्वारा बनाया गया नॉन रेशियल कॉन्स्टिट्यूशनल डेमोक्रेसी आज भी सरवाइव कर रहा है। Apartheid के कारण ब्लैक्स की इकोनॉमिक स्थिति व्हाइट से काफी पिछड़ गई थी, लेकिन अब वो धीरे धीरे पब्लिक स्पेसेस को कैप्चर कर रहे हैं। ह्यूमन राइट्स और फ्रीडम ऑफ स्पीच कॉन्स्टिट्यूशन द्वारा गारंटीड है। समाज थोड़ा थोड़ा करके इगैलिटेरियन या समतावादी बन रहा है। यही मंडेला की सबसे बड़ी अचीवमेंट है।